Hello, Welcome back to my channel Pooja Varma Business Study स्वागत है आपका अपने चैनल पर Pooja Varma Business Study तो आज हम सीखेंगे हिंदी की वर्ड माला इंगलिस में कैसे लिखें अक्सर करके हमें क्या होता है कि हम इंगलिस पढ़ते भी हैं लिखते भी हैं पर क्या होता है कि हमें अगर किसी का नेम लिखा जाए तो नेम लिखने में हमको क्या होता है थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रियेट होती है तो आईए हम देखते हम किसी के भी नेम को आसानी से कैसे लिख सकते हैं तो हम इसके लिए हिंदी की वर्ड माला इंग्लिश में कैसे लिखेंगे ये जानते हैं आईए शुरू करते हैं देखिए क तो क को हम लिखेंगे क, ए फिर है ख खा को लिखेंगे क, ह, ए ग, गा को लिखेंगे जी, ए ग, गा को पढ़ते हैं हम जी, एच, ए फिर है पड़ा खाली इसको हम पढ़ते हैं एन, ए फिर है च, तो चा को पढ़ते हैं हम सी, एच, ए च, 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 खा को हम पढ़ेंगे सी, एच, एच, ए छ, फिर है ज, तो जा को हम पढ़ेंगे जे, एच, ए यह होता है ज, फिर है ज, फिर है ज, फिर जा को हम पढ़ेंगे जे, एच, ए सॉरी, जे को हम पढ़ेंगे ए, जे, ए, ज़ ज़ को पढ़ेंगे जे, एच, ए फिर है, अड़ा खाली इसको हम पढ़ेंगे एन, ए ऐसे ही देखिए ट, ट को पढ़ते हैं ट, ए त, ए फिर है, ठ, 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 को पढ़ते हैं हम ट, एच, ए ठ, फिर है द, द, को हम पढ़ते हैं ड, ए फिर है, ध, ध, से डक्कन को हम पढ़ते हैं ड, ए, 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 फिर है अना खाली तो अना खाली को हम पढ़ते हैं अन, ए अब है, त, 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 को पढ़ेंगे ट, ए, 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 फिर है यहाँ पर द, द, सॉरी द, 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 को पढ़ेंगे हम ड, ए, फिर है ध, द, को पढ़ते हैं ड, ए, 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 द, ध, फिर है न, न से नल को हम पढ़ेंगे अन, ए, तो यह है न, फिर देखेंगे प, पा को पढ़ते हैं प, फ, फा को पढ़ेंगे प, ए, ए, फा को पढ़ेंगे प, ए, फा को पढ़ेंगे प, ए, ब, ब, बा को पढ़ेंगे ब, ए, ब, बा को पढ़ेंगे ब, ए, भ, बा को पढ़ेंगे ब, ए, ए, ब, फिर है म, मा को पढ़ेंगे यहां देखिए फिर है य तो य को पढ़ेंगे हम य य ए फिर र रा को पढ़ते हैं आर ए रा को पढ़ते हैं आर ए ल ल को पढ़ेंगे ल ए ल को पढ़ेंगे ल ए ल व को पढ़ेंगे वी ए व शासे शल्गम शासे शल्गम को पढ़ेंगे एस एच ए फिर शासे सटकॉर्ण शास अल्गम को भी क्या पढ़ेंगे हम एस एच ए फिर है सटकॉर्ण शटकॉर्ण को भी शास शटकॉर्ण को पढ़ेंगे एस ए फिर है सटकॉर्ण इसको पढ़ेंगे एस ए फिर है हा को पढ़ेंगे एच ए फिर है शटकॉर्ण सर्शत्रिय, श, श, को पढ़ेंगे के, एस, एच, ए, और त्र, त्र से तिर्सुल को पढ़ेंगे टी, आर, ए, और ये है ग्य, ग्या को पढ़ेंगे जी, वाई, ए, तो देखा आपने ये है हमारी हिंदी की वर्ण माला इंगलिश हो है, आइए इसको एक बार रिपीट करते हैं क, क को पढ़ेंगे के, ए, ख, खा को पढ़ते हैं के, एच, ए, ग, ग, को पढ़ते हैं जी, ए, ग, ग, को पढ़ते हैं जी, एच, ए, रणा खाली, रणा खाली को पढ़ते हैं एन, ए, च, चा को पढ़ते हैं सी, एच, ए, छ, चा को पढ़ते हैं सी, एच, ए, ज, ज, ज दा को पढ़ते हैं जे एच ए अडा खाली अडा खाली को पढ़ते हैं एन ए टा को बोलेंगे टी ए ठा को पढ़ते हैं टी एच ए डा को पढ़ेंगे डी ए डा को बोलेंगे डी एच ए ना को बोलेंगे एन ए ता से तराजु को बोलेंगे टी ए था था से थर्मस को बोलेंगे टी एच ए दा को बोलेंगे डी ए धा को बोलेंगे डी एच ए ना ना से नल को बोलेंगे एण ए प, प को बोलेंगे पी ए फ, फ को लिखते हैं पी एच ए ब, ब को लिखते हैं बी ए भ, भ को लिखते हैं बी एच ए म, म को लिखते हैं एम ए य, य को लिखते हैं वाई ए र, र को लिखते हैं आर ए ल, ल को लिखते हैं एल ए व, व को लिखेंगे वी ए शहषे शलगम को लिखेंगे S-H-A शहषे शटकॉन को लिखेंगे S-H-A सासे सड़क को लिखते हैं S-A ह को लिखेंगे S-A अक्षिमन शत्तुरी को लिखेंगे K-S-H-A त्र को लिखेंगे T-R-A ग्य को लिखेंगे G-Y-A तो ऐसी और भी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पूजा वर्मा विजे स्टडी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक करिए शेयर करिए हमारी अगली वीडियो में हम हिंदी से इंग्लिश में नाम कैसे लिखते हैं ये सीखेंगे और मात्राओं को इंग्लिश में कैसे लिखेंगे ये सीखेंगे तो हम आप चाहें तो इसका एक स्क्रीन सॉट ले सकते हैं